तो टीम इंडिया ने नागपुर में ऑस्ट्रेलिया का घमंड तो चकनाचूर कर दिया, लेकिन ICC ने Ravindra Jadeja पर बड़ा एक्शन लिया है और जुर्माना लगाया है। अब आप सोच रहे होंगे कि ICC ने Ravindra Jadeja पर आखिर क्यों एक्शन लिया है और जुर्माना लगाया है। तो आपको बता दूं कि आपने ये जो मैं तस्वीर आपको दिखा रहा हूं, ये वीडियो आपने ज़रूर देखा होगा। इसमें Ravindra Jadeja सिराज के हाथ से क्रीम लेकर अपनी उंगली पर क्रीम लगा रहे थे और इसी को लेकर ऑस्ट्रेलियन टीम ने ball tampering का आरोप लगाया था Ravindra Jadeja पर, जिसके बाद काफ़ी विवाद हुआ, काफ़ी चर्चा हुई और फाइनली ICC ने ये कंफर्म कर दिया है कि ये ball tampering का मामला नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी ICC ने Ravindra Jadeja पर एक्शन लिया है और जुर्माना लगाया है। अब ये क्यों लगाया है ये आपको बताएंगे वीडियो में आगे, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों आपको बता दूं कि ICC ने, ICC का कहना है कि अगर आप बीच मैच में कुछ भी करते हैं तो आपको एम्पायर से इजाज़त लेनी होती है, लेकिन ऐसा Ravindra Jadeja ने नहीं किया। Ravindra Jadeja ने मोहम्मद सिराज के हाथ से क्रीम ली और अपनी उंगली पे लगा ली और यहाँ पर Ravindra Jadeja का कहना ये था कि उनकी उंगली में सूजन आ गई थी, उसमें दर्द हो रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने वो क्रीम लगाई थी, लेकिन उन्होंने अंपायर का परमिशन नहीं लिया। इसकी वजह से ICC ने मैच फीस की पच्चीस प्रतिशत जो, अ, पच्चीस परसेंट फीस है उसका जुर्माना लगाया। यहाँ पे 25% फीस मैच की ICC को भरनी होगी यहाँ पर Ravindra Jadeja को। साथ ही एक डी डी मेरिट पॉइंट भी दिया है जडेजा को। अगर एक और डीमेरिट पॉइंट जडेजा को मिलता है तो जडेजा की मुश्किलें बढ़ सकती हैं यहाँ पर। तो वापसी के बाद Ravindra Jadeja ने पहले ही मैच में कोहराम मचा दिया और ऑस्ट्रेलिया को धूल चटा दी, एकदम नेस्तो नाबूद कर दिया। और पहले इनिंग में 5 विकेट चटकाए थे, उसके बाद एक अच्छी इनिंग्स खेली थी, काफ़ी शानदार इनिंग खेली और 72 रन बनाए और बढ़िया क्रिकेट खेली उन्होंने। और लेकिन उन पर आरोप लग गया ball tampering का, उसके बाद उनकी मैच फीस 25% वो चली गई और डीमेरिट पॉइंट भी मिल गया, तो काफ़ी डिसपॉइंट, उनका मनोबल गिरा होगा इससे। लेकिन उन्होंने एक गलती कर दी, जो उन्होंने क्रीम लगाई थी ना अपने हाथ पर, वो वहाँ पर उन्हें अंपायर से जाके डिस्कस करनी थी कि मेरे उंगली में दर्द हो रहा है और मैं इसके लिए कुछ लगाना चाहता हूँ। अगर वो इतना काम कर लेते तो ये नहीं होता, उनके ऊपर ball tampering का आरोप नहीं लगता। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस ball tampering के मामले में ICC ने सही किया या नहीं किया, हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।